बात करेंगे लॉस रिकवरी की, ऑप्शन ट्रेडिंग के लॉस रिकवर करना चाहते हैं तो ज्वाइन कर लीजिए। आज भी बताया था डाउन ट्रेंड पुट देखेगा जैकपॉट बनेंगे और देखिएगा पैसा बना है दोनों तरफ। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जाके ज्वाइन करिएगा। मैंने आपको वही बताया था कि दोनों तरफ आपको ट्रेड मिलेंगे। लाइक सपोर्ट पे मार्केट आता है तो एफ I Is यहाँ पे बाइंग कर रहे हैं, तो एफ I Is जब तक बाइंग करते रहेंगे तो नीचे की तरफ मार्केट को देखिएगा वो सपोर्ट देते रहेंगे। आज भी अगर आप देखेंगे तो ठीक ठाक बाइंग आप कहेंगे 590 करोड़ के आसपास की बाइंग करी है कैश इक्विटी स्टॉक्स में। तो जब तक देखेगा एफ I Is green है तो आपको ये दिमाग में रखना है कि नीचे जब भी बाजार जाए, सपोर्ट के पास जब भी बाजार आए तो आपको तुरंत क्या करनी है, बाइंग करनी है। क्योंकि क्या होता है, मार्केट एक सिनेरियो में देखेगा रिकवर कर ले जाएंगे एफ I Is, क्योंकि वो इस लेवल पे अगर बाय कर रहे हैं तो वो ये एक्सपेक्ट नहीं करेंगे कि यहाँ से मार्केट बहुत ज़्यादा नीचे जाए, जब तक कि कोई अनसर्टेनिटी ना हो जाए। दूसरी बात अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे इंडेक्स फ्यूचर में ऊपर की तरफ वो सेलिंग भी कर रहे हैं, तो इसका मतलब 44,000 का जो Nifty Bank का जो रेजिस्टेंस है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और अगर आप बात करेंगे 18,440 जो देखिएगा निफ्टी के लिए एक हर्डल बन रहा है, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये दोनों चीज़ें भी देखिएगा इसी सिनेरियो में क्लोज होते हुए देखने को मिलेंगी। कल भी आपको ऐसा ही मूड और माहौल देखने को मिलेगा, तो इस पे ही फोकस करा जाएगा। कल भी वोलेटिलिटी ज़्यादा रहेगी, तीन चार सौ पॉइंट आपको इधर उधर होते हुए देखने को मिलेंगे। कल के लिए बस एक चिंता की बात आ रही है, मैंने आप ये आपको देखिएगा पहले वीडियो में बताया था कि डॉलर इंडेक्स पे निगाहें रहनी चाहिए आपको। और अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे डॉलर इंडेक्स ही आपका क्या हो रहा है, 104 के लेवल पे आ ही गया था, बहुत था, फिर सोचा गया था ये गिर जाएगा, बट ये गिरा नहीं है अभी तक, और ये 104 के ऊपर भी काफ़ी अच्छी तरीके से होल्ड कर रहा है। मतलब 104 के ऊपर का लेवल भी काफ़ी अच्छी तरीके से होल्ड कर रहा है। तो आपको ऊपर के लेवल पे, यानी कि ऊपर रेजिस्टेंस पे मार्केट जब आता है तो सेल ऑन राइज करना है, और जब मार्केट सपोर्ट पे आता है, जो भी बताए जा रहे हैं इस पर्टिकुलर वीडियो में, तो वहां पे आपको कॉल पे वर्क करना है। बोथ साइड का मार्केट रहेगा, बहुत दिमाग में रखिए। अगर आप एक तरफा ट्रेड करोगे तो दिक्कत में आ जाओगे। तो सबसे पहले देखिएगा यहाँ पे आप देख सकते हैं, ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं कि जब डॉलर इंडेक्स बढ़ेगा तो बॉन्ड मार्केट तो रुकने वाला है नहीं। तो ये देखिएगा 2 ईयर का अमेरिका का बॉन्ड मार्केट, ये देखिएगा पूरी तरीके से 1.26% 10 ईयर का और 30 ईयर का, तीनों बॉन्ड मार्केट अगर आप चेक करेंगे तो क्लियर इंडिकेशन आपको दे रहे हैं क्या अपसाइड के। तो आप समझ सकते हैं कि bond market plus dollar index का इतने हाई पर होना कहीं से भी अच्छी बात नहीं है। बट एफ I Is की बाइंग एक ऐसा इंडिकेशन है कि हम नीचे की तरफ जब आएंगे तो हमें क्या करना है, बाय पे वर्क करना है।
अब अगर आप बात करेंगे तो जितना भी डेटा अभी तक मिल रहा है वेस्टर्न कंट्री से, तो वहाँ पे भी अगर आप देखेंगे तो ग्रीनरी देखने को मिल रही है। रेट्स में अगर आप बॉन्ड मार्केट के रेट देखेंगे तो ग्रीनरी देखने को मिल रही है, जिसमें सबसे बड़ा पैनिक आ रहा है, सबसे ज़्यादा पैनिक आपको देखने को मिल रहा है आपको यूके से। यहाँ पे तो पता नहीं क्या हो गया है कि साढ़े तीन परसेंट तक का देखिएगा जंप देखने को मिल रहा है, कहाँ पे, आपके बॉन्ड मार्केट में। तो यूके एक बहुत ही एसेंशियल कंट्री है, ये आप सभी को पता है, और आपको ये पता है अमेरिका की तरफ से भी काफ़ी देखिएगा जंप देखने को मिला है, तो ये भी क्लियर इंडिकेशन नहीं है। फिर अगर आप बात करेंगे तो यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हैं अच्छी तरीके से कि डाउ फ्यूचर सुबह से निगेटिव है और अभी तक निगेटिव है, और ऊपर की तरफ से देखिएगा निफ्टी फ्यूचर में भी अभी बिकवाली आई है, बट अभी क्लियर सिग्नल इसलिए नहीं मिलेगा क्योंकि डेप्ट सीलिंग टॉक्स जो हैं वो ऑन गोइंग है, यानी कि जो डेप्ट सीलिंग टॉक्स हैं वो लगातार बनी हुई है, उस पर क्या फैसला आ जाए, पॉजिटिव आउटकम आ गया तो जंप करेगा मार्केट और फिर प्रॉफिट बुकिंग होगी, बहुत सारी चीज़ें भी आपको देखने को मिलेंगी। तो बेसिकली आपको देखिएगा देखती है डाउ फ्यूचर्स की क्लोजिंग और दोनों तरफा कल वर्क करना है। तो कल पहला देखिएगा हर्डल कहाँ पे बनेगा, हर्डल बार बार देखिएगा कहाँ पे बन रहा है, यहीं पे बन रहा है, कहाँ पे, अट्ठारह चार सौ बीस के आसपास, अट्ठारह चार सौ बीस के आसपास का आपका हर्डल है कल, बहुत ही क्लियर हर्डल है, वहाँ पे फोकस करिएगा। अगर यहाँ पे मार्केट मिल जाता है तो प्रॉफिट बुकिंग आएगी। नीचे की तरफ अट्ठारह दो सौ चालीस एक अच्छा सपोर्ट है, और ये टूटता है तो मैंने आपको बता रखा अट्ठारह एक सौ पचहत्तर आपका क्या है, दूसरा सपोर्ट है, तो यहाँ पे आपको बाइंग करनी है। अगर यहाँ पे मार्केट खुलता है या फिर मिलता है आपको तो इससे अच्छी बात नहीं हो सकती। फिर बात करेंगे Nifty Bank. Nifty Bank के लिए तो देखिएगा मैंने आपको बताया था तीन सौ अस्सी का लेवल वहीं पे टच एंड गो देखिएगा अप हो गया, यानी टच हुआ then after that देखिएगा मार्केट ने रिबाउंड कर दिया। तो ये कल के लिए देखिएगा इनके लिए जो पहला हर्डल होगा वो देखिएगा है तिरालीस, देखिएगा सात सौ सत्तर है, और फिर देखिएगा तिरालीस इनके लिए आठ सौ अस्सी, ये दोनों इंपॉर्टेंट हर्डल रहेंगे इनके लिए। नीचे की तरफ इनके पास अभी भी देखिएगा सपोर्ट बना हुआ है तिरालीस चार सौ चालीस का, जब तक ये टूट के इसके नीचे क्लोजिंग नहीं होती है तब तक कोई बड़ा पेन नहीं आएगा। तो कल आपको करना क्या है, कल बेसिकली देखिएगा मार्केट की ओपनिंग सब कुछ डिसाइड करेगी। अगर मार्केट कहीं पे भी आपको देखिएगा यहाँ पे या फिर देखिएगा इसके भी ऊपर आठ सौ अस्सी पे मिल जाता है तो वहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग के लिए जाना है, हल्की सी स्कैल्पिंग कर लेनी है, तीस पॉइंट बीस पॉइंट आपको आराम से मिल जाएंगे। इन द मनी पे वर्क करिएगा। और नीचे की तरफ अगर देखिएगा यहाँ पे कहीं मार्केट खुल जाता है या फिर तिरालीस चार सौ चालीस पे मार्केट खुल जाता है तो आप ये समझिएगा कि यहाँ पे अगर आप वर्क कर लेंगे कॉल पे इन द मनी पे तो आपको यहाँ पे भी आराम से स्कैल्पिंग पे अच्छे पॉइंट मिल जाएंगे। तो I guess आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। तो कल ट्रेड भी अच्छा करना चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। Thank you so much.